हलो दोस्तों, आध्यस क्रियेशन में आप सभी का फिर से स्वागत है आज का रेस्पी है पोटाने की दाल की ड्राइ चटनी इसको पोड़ी बोलते हैं, पोड़ चटनी बोलते हैं या चटनी पाउडर भी बोलते हैं इडली, दोसा या रोटी के साथ भी ये बहुत अच्छा लगता है और इसको बना के एर्टाइट कंटेनर में आसानी से महिने तक स्टोर कर सकते हैं तो चलिए चटनी पाउडर कैसे बनाना है देखते हैं चटनी पाउडर बनाने के लिए पुटाने की दाल एक बॉल और थ्री फोर्थ बॉल तूखा नारियल सफेद वाला तिल आधा बॉल आधा बॉल मुंग फली और धेर सारे कडी पत्ते कडी पत्ते आपके साब से डाल सकते हैं इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है दस से बारा कली लसुन की अगर आप लसुन नहीं काते हैं तो स्किप कर सकते हैं आधा चमच जीरा इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है उसके बाद स्वाद अनुसार नमक और लाल मिर्च पाउडर ये भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं कम जादा थोड़ी से हल्दी करीब आधा चमच उसके बाद इमली इन सब को ड्राय रोस्ट करना है उसके बाद ठंडा करके मिकसर के अंदर पाउडर बनाना है तो चलिए भुनना शुरू करते हैं सबसे पहले मौंगपली को बुनना है क्योंकि वो बुनने में वक्त लगता है इन सभी इंग्रीडियन्स को मिडियम आज पर ही बुनना है मौंगपली लगबग 80% बुनने के बाद एक एक करके बागी के इंग्रीडियन्स डालते जाना है अभी मैंने सुखा नारियल, लसुन और इमली को डाला है गैस के आज को मीडियम ही रखना है नहीं तो ये जल जाते है चेटनी पाउडर का टेस्ट खराब हो जकता है नारियल भी लगबग 50% भुनने के बाद सफेद तिल डालना है इन सभी चीज़ों को ड्राय रोस्टी करना है क्योंकि आल्रडी नारियल, मुंगपली और तेल में तेल रहता है ये जो शाइनी इनेस दिख रहा है वो तेल छोट रहा है उसी का है अब इसके अंदर कड़ी पत्ते को डाल देते हैं कड़ी पत्ता अच्छे से करा रहा होने तक भुनना है नौर्मली हम खाने में कड़ी पत्ता डाले तो निकाल के रख देते हैं लेकिन ऐसे पाउडर बना के खाने से वो आसानी से कंजूम कर सकते हैं लगभग होने को आया है हलका सा कलर बदला है अब इसके अंदर हल्दी डालना है हल्दी लास्ट में डालना है नहीं तो हल्दी कलर बदल जाएगा बुना हुआ चना या पुटाने दाल अल्रड़ी बुना हुआ ही रहता है लेकिन हवा के वज़े से थोड़ा सा सौफ्ट हुए रहते हैं अब लास्ट में गैस को बंद करके इसके अंदर डाल देना है एक दो तिन बार चलाना है ऐसा इससे थोड़ा करार हो जाते है और पिसने में मदद होता है भुने हुए इन सभी चीज़ों को पूरा ठंडा करके लेना है अच्छा सा कलार आया है अभी पूरा ठंडा हो चुका है मिक्सर में इसको पीस के लेना है अब नमक और लाल मिर्च पाउडर डालना है एक अच्छे से एक बार मिक्स करके इसको मिक्सर के अंदर पाउडर बना है अब दरदरा भी पीस सकते हो या फाइन पाउडर भी बना सकते हो ये देखें कितना अच्छा सा कलर आया है बहुत ही टेस्टी बनता है जैसे के बताया इडली दोसा रोटी किसी के साथ भी ये बहुत अच्छा लगता है इसके अंदर दही मिला के तड़का दिया तो वो नॉर्मल वाला चेटनी की तरह ही लगता है एर टाइड कंटेनर में स्टोर किया तो महिने भर टिकता है आपको ये वीडियो पसंद आया है पसंद आया है तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले आपको ये चटनी पौडर कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताइए फिर मिलेंगे धन्यवाद है चाहिए तो लगीडिया है तो लाइड से लगाद कर दो लाइड कर देन्यवाद